नमस्तों स्वागते अपसर का फिर से बिंदा अबलोक में दोस्तों आज की सुबह के जो शुरू आते हैं बोकुछ बालकनी में इस तरह के नजरे सो हुआ है देख सकते कितना प्यारा नजा रहा है और सुबह सुपके टाइम कितना मदा वस्वम से लग रहा है यहां का मोसम जो है सर्दी हलकेल किसी पढ़ने लगी है और घर से में कुछ भी नहीं लेकर रही हूँ बच्चों को ठड़ सी लग रहे थे रात को और सोनु कज तबीयत है पता नहीं क्यों इतना दिन बाद दिन भी घरते जा रही है मैं तो नहीं समझ पारी हूं लेकिन डॉक्टर जो ह यह खाना सुबे के लाया हुआ है इसमें रोटी है सबजी है और यह वो एपिल लिख आई थी जो यह दई और यह है सोनु जो 24 गंटा रो रहा है दरत के बज़े से इसबना देन तकलीव हो राए है वाँ जो तकलीव हो रही है क्योंकि एसके व्हर बहुत lang़ बुड़ी शह लेकिवाइआ सूंहीं लिख्याई है हिरो नहीं हो नहीं है में पादिआ गों को ढूंदियों थेख अभी निकाल देंगे जल्दी खतं हो जाएगा ना वहाज ज़ंगी देखो वह कितना जल्दी चल रहा टेस्टेस्ट कादी रए टपाश टपाश देखो नल का पाणी पानी आता है अपने घर में ऑ टब टब डब टब डाल खुड़ तू एसे नहीं गलत बात है बार बार यह की बात बोल रहा है सुई को निकालो सुई को निकालो लेकिन उसे कैसे समझाओ कि सुई को नहीं निकाल सकते लखते कैंट रशे Кईय जब तक सेहन हो गया तब तक नहीं निकालेंगों और जब तक इस हातो में सोजन ना आजा जाय ंजब तक नहीं निकालें आ देखते बागवन कब तक सुनता है मेरा लेट सुनेंगे लेकर सुनेंगे जरूर दोनों बच्चे बीमारे मेरे एक भी सेनी है छोड़ो छोड़ो याने याने कपानी है लानेक वाला छोड़। लानेक वाला छोड़। तो जी दिन डल चुका था यहां पर देख सकते में लेटी हुई हूँ जबकि दो बच्चे हैं मेरे इतने से बिस्तर में कुछी नहीं होता लेटने की बज़े यह हैं सोनु को बहुत ज़दा फिबर हो रहा है तो सोनु बोल रहा है मेरे पास सोने तो मैं उपर नहीं सोंगा और मुझे यह जो इंजिक्शन लगा हुआ है इसे भी नहीं लगा हूँगा इसे भी आप अटालो यह फिर हटवा दो उसे किसी भी तरह से चूप नहीं कर पा पा रहे थी इस बज़े से मजबुरन बच्चों के साथ मुझे सोना पड़ा है आप देख सकता कि इतना सा है क्योंकि फिबर जो है एक सिकन के लिए भी कम होने का नामीने ले पा रहा है और इसी के साथ जो है लूज मोशन लगा हुआ है तो सोची है सिरीज लगी हुए हातों में और बार बार अगर लूज मोशन के लिए कोई बच्चा जाए तो उसका हालत कैसा है देख सकते हैं मैं भी कैसा कैसा रियक्षन दे रहा है और कैसा कैसा हरकते करे जा रहा है तो मुझे तो सोना नहीं है रात की टाय में रात के करेब सारे तीन चार करीब बज रहे हैं तो रात को भी नहीं सो पाती हूँ दिन को भी नहीं सो पाती हूँ कोई बात नहीं मुझे कोई परक्ण परता बस मेरा बच्चे के तब जल्दी से बगवान से कर दे बच्चे दिन में बहुत ज़दा परिशान हो गया थे तो मैं चले के बाहर बाहर जाका थोड़ा सा चॉकलेट जो है कॉफी बाइट की नाम से आता है बहुत लेकर आये दस रुपए का क्योंकि दोनों बच्चे बहुत परिशान हो रहते हैं तो उनको जैसे चोकलेट दे दिया तो सोनों थोरी से देर के लिए खुश हो गया जबकि डॉक्टर ने माना किया था उसे देने के लिए लेकिन मैंने फिर भी चूपके से दे दिया तक बच्चे का माइंड भी थोड़ा सा सी रहने तो मतलब जाचे बगरा लिखा है दिन में कम से कम 10 बार जाचे हो रही है तो इस बज़े से ना मैं उन जाचो को तो आप लोगों सा शेयर नहीं कर रही हूं पर जरू करूंगी समय मिलेगा तो इस टाइम समझ सकते हैं आप लोग मेरी जो हालत है क्या हालत है दोनों बच्चों को इस तरह चोर के जाती हूं खाना लाने के लिए कभी क्या कभी क्या और सोनु को बहुत ज़्यादा दवाय लग चुकी है अब यह आप लोग अगर देख पाएंगे तो उसके हाथों में बहुत सारी दवाय लग चुकी है यह मेरा थर्मोमेटर जो कि घर से लाई हुई है तो देखिए हाथों से इना गिर गया और गिरने की भी जैसे इसका बैटरी थोड़ा सा जो है लूज हो चुकी है लेकिन यह काम कर रहा है अभी भी लेकि शायद यह ज्यादा दिन तक काम नहीं करें क्योंकि कोई भी अगर से चीज एक बर गिर जाता है उसके बाद में काम ओं ढ़र आपके नहीं करता है आप लोगों को मैं दिखा रही हूं देखिए बाबु का फीवर इतना ज़्यादा हो रहा है यहादा है हस्तता हो रहा है क्योंकि है जैस ने शेलरे written ay क्योंकि वो अपने बाप से बहुत ज़दा प्यार करता था लेकिन मैं उसे समझाने पाती हो कि बेटा जो इंसन्ट चले जाते वो लॉट के नहीं आता है कई बार उसे समझा चुकि उमर गया मर गया लेकिन वह के मानता ही नहीं है देख सकते हैं आप लोग उसका फिवर कितन बाप सब्सक्राइब कर दोनों बच्चे सो रहा है वह बहुत है मेरे लिए क्योंकि आप बैटने के लिए बिस्तर में जरुआ जगे नहीं है जगे कहां से होगा वस्पिटल का बैड आप सभी को पता है बस एक मरीज के लिए होता है लेकिन यहां पर तो दोनों बच्चे स हो रहा है वह बहुत है मेरे लिए क्योंकि अगर एक ही बैड मेला नहीं था बैड जो है इस टाइम कम पर रहा है और देख सकते हैं बाबु के कितने सरे मशीने लग चुकिए यह जो छोटा सा मशीन दिख रहे है आप लोगों को बाइट कलर का गोल का गोल सा दिख रहा है पान्सुरुपय का बहुत ही महहँगी आया है अब वो कि आता है मुझे इतो नहीं पता है यह जो है बाहर मग़ाया थे तो मुझे कहीं से भी तो पैसे बगरा मदद बगरा नहीं मिलती है जो भी मेरे बास देखूंगे घृगवान कितने दिर कर बाहा पाता है उतना दिर क यह कोई नहीं नहीं राख है तो कम से कम 4-5-5-000 रुपए तो कम से कम बच्चे करना रिल पने का ख़र्चा या फिर कुछ दबाई का क्रचा दबाई का रचा दाह पर दूंगी जितने भी दबाईलिक रखें यहां पर बहुत ज़दा रात होने के बाद फिर भी नहीं सो सकती क्योंकि बाबुका तबेत बहुत ज़दा खराब उरी है कंदने के बाद पर गाए है क्या बढ़ें पर आता है कि और शुक्रम भी नहीं पर मुझे सार रात जूवD आफ। बहुत लोग मुझे इस तरह से बोल रहा है कि आप फेंड़ बैडियो बना रही हो तो मुझे समझ नहीं परता हूँ किक तय कि है, और मैं गलत हूँ और क्या गलत लग रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इस वीडियो में जूट कहना जरा रहा है खेर लोगों का काम है कहना उनको कहते रहें दो मुझे कोई फरक नहीं परता मैं आप लोगों से हर जूर कर यहीं बिंति करूँगी कि जितने भी मेरी यूटूब फैमली है मुझे आप लोगों से कुछ ही निच यह बस आप लोग दुआ करना कि मेरी दोनों बच्चे जल्दी सी सही हो जाए और जो है मैं यहां से निकल जाओं